हलो फ्रेंड्स कैसे हो आप सब आई होप सब आप सब ईच्छी होंगी तो आज मैं आपके लिए तींटेन का कंसीलर और फांडेशन का रिव्यू लेकर आई हूँ जो चैनलर और फांडेशन है यह एक इस्टिक में आपको यह मिलेगा इस तरह के तींटेन आपने और कुछ और कॉस्माटिक कुछ पर प्रॉडक्ट है मेरा ब्यूटी केर से रिलेटेड कुछ पर पर प्रॉडक्ट है वो सभी मेरे Tinteen के हैं क्योंकि ते प्रॉडक्ट है काफी ट्रस्ट वर्डी पॉकिट फ्रेंडली है और बहुत easy to use है travel friendly तो है ही है और काफी अच्छे product है इनके तो यहां में आज आपको tintin का nude concealer plus foundation आपको यह stick foam में मिलेगा इस तरह की आपको इसकी packaging मिलती है इस तरह की यह देख रहे हैं इस तरह की आपको यह packaging मिलेगी और इस तरह का अंदर से यह product मिलता है आपको इस तरह से जैसे lipstick होती है न जैसे lipstick हो दिया उस तरह से यह open होता है और काफी quantity अच्छी quantity में आपको यह मिल जाता है easily अच्छी quantity है इसकी 6.5 ग्राम की quantity है और 250 जो है इसका price है काफी अच्छा है nude shade है मेरी जो shade number है वो है 02 आप अपनी skin के according का shade number ले सकते हैं 1 ले सकते हैं 2 ले सकते हैं 3 जो आपकी shade के according होगा आपको वही लिना पढ़े बट आपको इसका जो stick का use करने का method वह पता होना चाहिए कि आपको कैसे use करना कैसी इसे अपनी skin में blend करना तो वह आपको देखना है कि इसे कैसे लगाना है तो यहां सबसे पहले मैं use कर रही हूँ tintine का primer अगर आप कुछ भी foundation या concealer यूज करते तो उससे पहले आपको oily भी ना लगे तो आपकी जो skin है काफी smooth काफी shiny लगेगे अगर आप primer यूज कर लेते हैं foundation या concealer apply करने से पहले तो यहां मैंने पूरे face पर primer अच्छे से apply कर लिया है तो जो आप पतना primer किसी भी brand का जो आप use करते हैं कोई नहीं कि आपको tintine का ही यूज करना नहीं जो आपके पास है जो आप use करते हैं सिरफ वही यूज कीजिए 2-3 second के लिए इसको ऐसे ही रखना है primer को then आपको यह tintine का जो मेरा nude shade है second number two number की जो है concealer वो मैं use कर रही हूँ कैसे इसे apply करना है और कैसी से अच्छे से अपनी skin में absorb और blend करना है वो आपको ध्यान से देखना है तो यहां मैं stick जो है इस तरह की stick है जैसे lipstick को हम twist करके open करते हैं तो यह इस तरह से stick है और आप color इसका देख सकते है मेरी skin के साथ अच्छे से match होने वाला color है तो अपनी skin को पहले dab dab कर लिया है हमें ताकि जो primer है वो अच्छे से set हो जाए skin में आपको इस तरह से dot dot करके अपने पूरे face पर इस apply करना है lips के around अच्छे से apply करें eyes के around का भी अच्छे से apply करें क्योंकि nose eyes और lips के around blackness जो होती है वो जादा होती है तो अपने आपको पूरे face पर इस तरह स लगेगा तो यहां मैं beauty blender का use कर रही हूँ आप अपना कोई brush makeup brush जो होते हैं वो use करते हैं तो वो भी use कर सकते हैं इसे blend करने के लिए बाकी अगर हम beauty blender use करते हैं तो उससे जाधा पैटर अच्छे तरीके से जो है यह हमारे skin में absorb हो जाता है हमारे face पर अच्छे से spread हो जाता ह तो आपको इसे अच्छे से wash कर लेना है beauty blender को squeeze करना है और इसे dab dab करके neck पर ears पर साथ में ears पर भी आपको हलका full का touch up देना है इस concealer का ताकि जो face है neck है और ears है वो equal लगे इस तरह से dab dab करते रहना है ताकि बिल्कुल अच्छे से blend करना equally blend करना आप blend करने के बाद आप देखना कि बिल्कुल कहीं से भी आपको uneven नहीं लगेगा totally even skin लगने वाली है अगर आप अच्छे से blend कर लेते हैं तो आपका यह concealer आपका 6 घंटे तक अच्छे से stay करेगा और यह जो मेरा concealer tintin का 6 घंटे से पहले कहीं नहीं जाता है क्योंकि मैं अच concealer लगाने से पहले primer apply जरूर करना है otherwise अगर आप direct apply करेंगे तो sticky और patchy लगेगा तो पहले primer use जरूर करें primer is must तो आपको इस थरह से dab-dab करते करते अच्छे से पूरे face पर देखे blend हो गया है difference आप देखी सकते हैं without makeup और with makeup आप देखी सकते हैं अच्छे से यह मेरी face पर अच्छे से spread हो गया blend हो गया है कहीं से भी uneven आपको नहीं लगेगा जिसे यह corner बना हूँ है beauty blender का तो वहां से आप eyes पर भी अच्छे से dab-dab करके corner तक easily आप अपने face पर इसे spread कर सकते हैं और मैं आपको भी इसका final look तिखाती हूँ कितना clean लग रहा है कितना makeup मतलब बहुत अच्छा हो जाता है beauty blender से और यह concealer वाक्य में यह बहुत अच्छा है आप देखी सकते हैं कहीं से भी uneven नहीं लग रहा बिल्कुल equal है आप खुद देख सकते हैं neck, ears और फूरा face जो है बिल्कुल equal लग रहा है कहीं से भी अलग नहीं लग रहा है so अगर आपको वीडियो अच्छी लगी तो thanks for what